दोस्तों आने पर रखे जाने वाले अभिलोखों में एक महत्वपूर अभिलेक पलाई अपराधियों का रजिस्टर जिसे हम मफ्रूर रजिस्टर भी कहते हैं होता है इस रेजिस्टर में अपराधियों का नाम अंकित किये जाते हैं ऐसे अपराधि जो अपराध करने के बाद भावियाते हैं इसमें अंकित होने वाले अपराधि और वह बहुप्रकार के होते हैं और प्रकार के वो अपराधी होते हैं जिनका नाम और पता सत्याफित होता है तथा बोप्रकार के ऐसे अपराधी होते हैं जिनका नाम और पता सत्याफित नहीं होता है और प्रकार के अपराधी का नाम घटना के दिनांग से 30 वर्स तक इस रेजिश्टर में अंकित रहता है और बौप्रकार के अपराधी का नाम 5 वर्स तक इस रेजिश्टर में अंकित रहता है इस रिजिस्टर में पलाई तपराद्जियों को तलास करने की कारवाई का पूर बीवर्ट अंकित किया जाता है कि किस-किस समय में किस-किस दिनां को क्या-क्या कारवाई उसका पता लगाने के लिए किया गया इसका पूर बीवर्ट इसमें दर्ज किया जाता है दोस्तों पाना के विलिट्फों में इंडेक्स प्रखम सुचना रिकोर्ट औहस्तक 6P भी एक महतपूर रिजिस्टर होता है जद्दक की औहस्तक 6P अपरात की प्रखम सुचना रिकोर्ट समान रूप से पुलिस द्वारा भी विचना नहीं की जाती है परंधू ठाने पर पंकृत होने वाली औहस्तक 6P रिकोर्ट की अधार पर दो प्रेकार के इंडेक्स रिजिस्टर बनाये जाते हैं अर्थाथ NCR के संबंध में, Non-Calg salaryable Report के संबंध में 2 प्रेकार के रिजिस्टर बनाये जाते हैं जैसे एक ग्रामवार अर्फात मुहलावार और दूसरा नामवार ग्रामवार का मतलब यह हुआ कि अमुक गाउं में अल्फावेटिकल नाम से यह दर्ज होता है कि अमुक गाउं में कौन-कौन से और हस्तक छेटी अपराद भतित हुए हैं तो यदि हमें इसी गाउं में पता लगाना है कि वहां कौन कौन से और हस्तक छेटी अपराद भतित हुए हैं तो हम ग्रामवार रजिस्टर से सिधे उस गाउं का इंडेक्स पूल करके और देख सकते हैं पता लगा सकते हैं इसी प्रकार इंडेक्स औहस्तक्षेपी अभ्युक्त के नाम वार का रेजिस्टर होता है कि नाम से अलफाबेटिकल नाम से हम नाम खोल करके नाम के माध्यम के पका लगा सकते हैं यदि कोई पूचा जाता है तहीं से कि अमुक ब्यक्ति का अपराजिक रिकार पताईए तो हम नाम वार के माध्यम से रेजिस्टर का इंडेक्स खोल कर और उसका औहस्तक्षेपी अपराज का विवर प्राब कर सकते हैं इन दोनों परकार के इंडेक्स के अध्यान से पताद चल सकता है कि किस मुहलिया गाओं में उस्तक्षेपी अपराज बारबर हो रहा है और यह भी पताद सकता ही कौन जटक्ति किस परकार का अपराज बारबर कर रहा है इसी प्रकार क्रिया सील अपराधियों का रिजिस्टर भी महतपूर रिजिस्टर है इस रिजिस्टर में थाना पुलिस द्वारा उन अपराधियों के नाम शत्रा दिकारी से और मोदन उपरांद अंकित किये जाते हैं जो अपराध में सक्री होते हैं बर्स भर में उते बिरुद्ट पंजिकरित अपरादों का दिवरट इस रेजिस्टर में उनके नाम वाले प्रिश्ट भाठ परंगित गया जाता है थाना भच इस रेजिस्टर को देख कर यह उन्मान भली भाती लगा सकते हैं कि उस ब्यक्ति की अपराद में सक्रियता रही है या नहीं रही है अगला महत्वपूर रेजिस्टर है बीख की फर्मेसन रेजिस्टर प्रतियक सहरी ठाना चोपियों में बटा होता है तक चोपियां बीख में बटी होती हैं और ज्रामिर छेत्र के धाने बीट में बटे होते हैं दोनों प्रकार के धानों में धाना छेत्र से प्राप होने वाली अपराज वा अपराधियों से सम्मंदी सुचनाओं का एक रेजिस्टर रखा जाता है इस रेजिस्टर में अंकी सुचनाओं में जांचो परान आवसकता अनुसार रोग ठान की कारवाई करके अपराज नेंटर किया जा सकता है ज़र सुचनाय पराप नहीं हुई तो इस और घ्ञान देना की आवसकता होती है कि इनकी सुचनाओं के अभाव में अपराज के रोग ठाम की कारवाई करने में कठिनाई हो सकते हैं पुलिस की सफलका इस बात पर निर्वर है कि उसको भटना से पुरो सुचना पराज हो जाए और वह समय रहते निर्वर भात्म कारवाई करके अपराज पर नियंपर्ण कर सके हैं गुंडा रजिश्टर यह रजिश्टर प्रतेक थाना पर थाना छेत में रहने वाले गुंड़ों का रजिश्टर है जिसमें सामान रूप से छे भाग होते हैं जैसे किडाये पर हत्या करने वाले दबा कर अब साथ जवर्यस्ती पैसा वसुलने वाले चापु मारने वाले सामपरदाई गुंदे महिलाओं के साथ छेरखानी करने वाले पता सराप की करगाली गलोज वा उत्पात करने वाले इस रेजिटर की अध्यन से अग्यात हो जाता है कि कौन गुंदा व्यक्ती ऐसा है जिसको 110 दन प्रक्रिया संहिता में पावन कराने की आवसक्ता है अक्वा गुंदा एक्टियन परगर जन्पर से निस्कासित करने की आवसक्ता है दर्ज सुचनाओं के अधाल पर ही करवाई की जा सकती है और उनकी अपरादी के अध्यों करने इंफ्रा लगाए जा सकता है ठाने पर रखे जाने वाले विलेकों में जमानत रेजिस्टर महत्वपूर अध्यलेक है इस रेजिस्टर में गिभीन अपरादों में पकड़े गए अभिप्तों की जमानत होने की तिथी का उलेख रहता है इस रेजिस्टर के अध्यन से अभी पता चल सुथता है कि कितने अपरादी गिरफ्तारी के बाद जमानत पर छुट कर वापस आ गए है यदि यह रेजिस्टर ठीक प्रकार से न रखा जाए तो थाना पुलिस इस घम में रहेगी कि उनके द्वारा पकड़े गए अपरादी जेल में है जबकि वह अपरादी जमानत पर रहकर अपराद में लगे हों हो सकते है अगर रेजिस्टर ठीक है तो उनकी आपरादी कर द्विजियों पर गृष्टी रखी जा सकती है प्रक्तिय क्योखार पर ठाने की फुलिस द्वारा च्षित में सांती बनाये रखने ही जोती लगाई जाती है और क्योखार समाप्ती के पस्चाथ उसका एक नोट क्योखार रेजिस्टर में लगाया जाता है क्योखार का नोट ठाना ध्यक्ष को स्वैम लिखना चाहिए और अपने छेत्रा धिकारी के अर्मोलिद करा देना चाहिए क्योषार रेजिस्टर में जो भी नोट लगाया जाता है वो आने वाले समय में पुलिस के लिए मार्ग दर्षन का काम करता है अतरह नोट भी स्तार से लिखा जाए ताकि भविस में पुलिस से चेत रहतर पुरुसा उभानी रख सके और अपरी खत्मा नहोंने पाए जैसे क्योषार कब से कब तक मनाया गया फुल कितना पुलिस बल लिख किया गया बाहर से कितना पुलिस बल प्राप्त हुआ डियूती के लिए संबेदन सील अस्थान कौन कौन से है कोई समस्या जो सामने आई हो समस्या का निजान कैसे किया गया भविस्ट के लिए ध्यान में रखने योगे बिंदू क्या क्या है क्योषार पर निकाले गए ज़ूस का रूप अतातरास्ता क्या क्या है दोस्तों ठाने पर रख्थे जाने वाले अधिलेखों में जांच पर्ची और और बौ का इंडेक्स रजिस्टर बहुत ही मौतपूर रिष्टर है ठाना पुलिस द्वारा जांच की पर्ची और इस्टी सीटर के अपने निवास अस्थान से इस अन्य ठाना चेतर में जाने पर उसकी आवागमन को तश्दीक करने के लिए उठाने को भिजी जाती है जिस ठाना चेतर में वाफ गया है और फर्ग और अपराप करने वाले ठाना रख्थ द्वारा यह तश्दीक किया जाता है कि वह हिस्थी सीटर उसके ठाना चेतर में आया है या नहीं किस प्रकार इस फर्ग और के ध्वारा हिस्थी सीटर की आवागमन कर विष्दीक रखियाती है और उसकी आपराधी के गदियों पर परोग सुरूसियर नियन कर लगाये जाता है क्योंकि वह जानता है कि उसके आने जाने के बारे में जान की जा रही है यदि उसके वहाँ पहुंचना तस्दीक नहीं होता है तो हिस्टी सीटर का खर से जाना संदिध माना जाता है और एक नोट उसकी हिस्टी सीट में इसासे पर लगा दिया जाता है और उसकी निग्रानी अवज भी बढ़ाई जाती है, इस प्रकार करवाई भी इस्टी सीटर की गद्विदियों पर अंकुस लगाने में कारगर सिर्द्ध होती है, इसी प्रकार जब कोई बाहर का ब्यक्ति किसी पर्टिकुलर ठाना चेतर में आता है, तो उसके ठाने पे जा जब किसी ठाना चेतर में उस ठाना चेतर के बाहर का ब्यक्ति आकर नाज करता है, तथावा संदिग्ध होता है, तब उसके ठाना चेतर को जांच की पर्ची और इसे भी पर्ची भी कहते हैं, भीजी जाती है, यह ब्यक्ति आपके यहां का हमारे यहां, हमारे ठाना चेतर म में आके रह रहा है इसका अपराधिक रिकार्ड क्या है उसके संबन में पूरी जैनकारी की जाती है और इन जोनों सुचनाव को और और बा का इंदिक रर्जिश्कर में अंकित पिया जाता है ग्रिय भेदन के अपराध का मानचित्र प्रतियक ठाने में ठाने की छेत्र का मानचित्र बनाकर उसमें ग्रिय भेदन की घटनाओं को दरफाए जाता है इस मानचित्र को देखकर ठाना ध्यक्ष या हरुमान सुहर्य लगा सकते हैं कि कौम सी छेत्र में अधिक घटनाएं हो रही है और उसकी रोगठान के लिए गस्प, गाड़ा बंदी, ववनिग्रानी की कारवाई तदम साथ की जाती है पिछले वर्सों में प्रकास मियाए अपराजियों का रेजिस्टर यह रेजिस्टर भी अपराज निरोज के जिष्टिकों से कापी मुहत्पूर होता है प्रतियक ठाने पर विभिन अपरादों में पिछले दस वर्सों में प्रकास मियाई अपरादों का अपरादवा रखा जाता है इस रजिस्टर को देखने का उद्देश यह है कि यदि किसी अपराद की घटिना में अभित्त ज्यात है तो उस प्रकार चिपुर की घटी घटनाओं में प्रकास मियाई अपराधीन की सूची बनाकर उनसे फूस्ता की जा सकती है और विवेचना को एक नई दिशा दी जा सकती है प्रचलिप जगडे के प्रकरणों का रजिस्टर यह रजिस्टर प्रतियक खाने पर इसलिए रखा जाता है ताकि छेतर के प्रकलिप प्रकरणों में जगड़ों के बारे में इसमें सुचना अंकित कराई जाए केवं समय रहते उस रोखने की कारवाई की जाए यदि इस प्रकरण के प्रकरण में तब परता से कारवाई की जाए तो बहुत से मामलों में गंधील अपराद होने से रुपा जा सकता है अगला महत पूर्ड लिष्टर है राजनायतिक पार्टियों का रिष्टर प्रतियक खाना च्छेतर में विधिन राजनितिक पार्टियों के पदाधिकारी वर सदस निवास करते हैं यद जब राजनितिक पार्टियों के पदाधिकारी जनता का एक प्रक्रित करते हैं परंतु यदा कदा पुलिस को सतिपर राजनितिक पार्टियों से बदाजिकारियों और सदस्यों के विरुद सांत योउस्था बनाए रखने के लिए कारवाई करनी पर सकती है इस रेजिस्टर में पार्टि बदाजिकारियों, उनके मुख्य मुख्य सदस्यों पार्टी कार्यालाय का स्थान और टेलिफोन नंबर आज की दिवरण अंकित किया जाना चाहिए है राजनितिक पार्टियों के सूचना का रेजिस्टर इस रेजिस्टर में विभिद रायुतिक पार्टियों की थाना छेत्र में समय समय पर होने वाली गत्विधियों का दिवरण कितिवार अंकित किया जाता है और इसी अधार पर अस्थानी एक सुचना इकाई को थाना धर्च द्वारा साप्ताहिक को डायरी प्रेशिट की जाती है इनी सुचनाओं के आधार पर आज नेतिक पार्टियों के भविष में होने वाले अंदोलन, जलसा एवन जुनूज और प्रगलसा नाजिका समुचित परवन किया जा सकता है अको उनकी गत्विधियों को नियंकित करने के लिए रोग ठम की कारवाई की जाती है इससे कोई अपनी गत्ना ना हो गैन रजिस्टर इस रजिस्टर में डटैतों, पसुतोरों या रेलेवे वैगन में चोरी करने वाले संगत्रिक गूरों को पुलिश दिप्चत की उनमती से इंकित किया जाता है इस रजिस्टर में गिरोह के पंजी करण का कारण, गिरोह का पुरो इतिहास और उसके कारण पगधत का दिवरण प्रविश्ट किया जाता है अग्ठाई अधिलेख है और पंजी किरोह को उसमें से कभी नहीं मिटाए जाएगा परंकुई अनिसित हो जाने पर कि गिरो भंग हो गया है इस गिरो के सम्मझ में की जाने वाली ज्यांतिय अकूस का चुनिस अधिक्षक के आदेश से बंद की जा सकेगी यदि कोई गिरो एक से अधिक गिरो में विभाजित हो गया है तो उन सभी जीलों के धिक्षट को यहां उस जीलों के पंजी करण के लिए तरवाई की जाएगी आरोप पत्र रेजिस्टर इस रेजिस्टर में वी बिशमना के उपरांत किसी अपराज उठ के अभित के दुरूध आरोप पत्र को विजारर ही जि़ू नियाले भेजने का उलियक होता है इस रेजिस्टर के उपराज रेजिस्टर के खिलिः में समय समय का प्रतीत होती है यदि किसी जक्ति के बिरुद धारा 110 गन प्रक्रिया संहिता घुंडा है तो उस जक्ति के बिरुद नियाले में पुर्व में प्रिशीद आरुपत्र का दिवरा इस रेजिस्टर की प्रक्लिटियों के द्वारा पस्तुतिया जा सकता है सस्त रेजिस्टर प्रतियक ठाने पर सस्त रेजिस्टर रखा जाता है जिसमें ठाना छित में रहने वाले सस्त धारकों के नाम पता एवन उनके द्वारा रखे जाने वाले सस्त का दिवरा रंकित रहता है इस रेजिस्टर का द्यां करके ठाना जट यह दिसकर्स निकाल सकता है कि कौन-कौन से गाउं अत्वा मुहले ऐसे हैं जहां सस्थ धारक नहीं है ऐसे छेत्र में गश्ट भेजना आवस्चत समझा जाना चाहिए क्योंकि ऐसे गाउं अत्वा मुहलों में अपराध होने की आशन का अधिवरती है इस प्रकार के गाउं अत्वा मुहलों में कुछ लोगों को सस्थ के लाइचेंस दिर्वाए जा सक थाना धर्च की गोपनिय जायरी प्रतियक थाना धर्च को अपनी जायरी होती है यह एक अस्थाई अभिलेख है इस जायरी में अपराध और अपराधियों के बारे में पुलिस सहायता करने वाले लोगों के बारे में पुलिस का दिरोज करने वालों के बारे में और दुराचारी पुलिस करनीयों के बारे में सुचनाय अंकित की जाती है प्रतियक ठाना धच अपने कारेकाल में इसमें सुचनांकित करता है ठाने का कारेभार लेते समय यह वोपनी जायरी निवर्तमान ठाना धच वारा कारेभार लेने वाले ठाना धच को दी जाती है कारे भार गुरहण करने वाले ठाना ध्च का दाइप को है कि वह इस जाईरी का प्रारम्स से ही गाराई करें और ठाना च्यतर के अच्छे गुरे लोगों के बारे में जानकारी लेराव करें उसके पस्चाता और सक्तान सारा प्राधियों के गृत कारवाई की जा सकती है इसे अपने जारी के बारे में सबसे महतकूर बात गया है कि इसमें अंकित की जाने वाली सुचनाएं सही होनी कहीं और इन सुचनाओं को गोधनी रखता जाना साथ है